नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand की 21 से 50 साल की बहन बेटियों को प्रति माह एक हजार। सरायकेला खरसावां जिले के राजनगर प्रखंड के कुमडीह एवं राजनगर में अखिल अखाड़ा कुमडीह व टीएसीएस गाम देसाई की ओर से हुल दिवस का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री चंपई सोरेन शामिल हुए। मौके पर उन्होंने कहा है कि Jharkhand सरकार विकास को लेकर गंभीर है। 21 से लेकर 50 साल की बहन बेटियों को स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना के तहत प्रति माह एक हजार रुपये दिए जाएंगे। आठ लाख से कम वार्षिक आय वाले लगभग 45 लाख महिलाओं को योजना का लाभ दिया जाएगा। इसके लिए अगले माह से शिविर लगाया जाएगा। यहां महिलाएं आवेदन करेंगे। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि वीर शहीद सिद्धू कान्हू, चांद भैरव, फूलो झानो ने 1855 में अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ाई लड़ी थी। इस लड़ाई के बाद संताल परगना बना और एसपीटी एक्ट लागू हुआ। आज देश भर में हुल दिवस मनाया जा रहा है। हमें शहीदों के सपनों को साकार करना है। Jharkhand की सत्ता हमारे हाथों में है। हमें अपने राज्य को सजाना और संवारना है। संताल परगना में जनजातीय संस्कृति खतरे में, बाबूलाल मरांडी। हुल दिवस पर संताल परगना के दौरे पर पहुंचे भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने हुल क्रांति के महानायक वीर शहीद सिद्धू कान्हू की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के दो वर्ष पूर्व ही संताल परगना की धरती से अमर शहीद सिद्धू कान्हू के नेतृत्व में अंग्रेजों के अत्याचार के खिलाफ हजारों जनजातीय भाई बहनों ने संघर्ष किया था, बलिदान दिया, जो हुल के नाम से प्रसिद्ध है। उन्होंने कहा है कि हुल के कारण ही आदिवासियों के जल, जंगल व जमीन और संस्कृति की रक्षा के लिए एसपीटी, सीएनटी जैसे कानून बने हैं। उन्होंने कहा कि आज संताल परगना की संस्कृति खतरे में है। आदिवासियों की तेजी से घटती जनसंख्या पर चिंता व्यक्त करते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना से लेकर 2011 की जनगणना के बीच आबादी का विश्लेषण करें तो भयावह तथ्य उजागर होते हैं। Jharkhand में खनिज के लिए कानून बनाकर पहला हक हेमंत सोरेन। राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि Jharkhand की खनिज संपदा पर कुछ लोगों की गिद्धी नजर है, लेकिन Jharkhand में ऐसा कानून बनाया जाएगा कि यहाँ उत्पादित होने वाले खनिज पदार्थ का इस्तेमाल पहले यहाँ के लोग करेंगे, उसके बाद ही उसे बाहर ले जाने दिया जाएगा। हेमंत सोरेन रविवार को हुल दिवस पर भोगनाडीह में आयोजित कार्यक्रम में बोल रहे थे। बता दें, भोगनाडीह में मंच पर करीब 19 मिनट के भाषण के दौरान हेमंत सोरेन ने केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि जेल से छूटे अभी उनके सिर्फ दो दिन हुए हैं। देश के कुछ बड़े नेताओं में ऐसी खलबली मची है कि फिर से मुझे फंसाने की साजिश रची जा रही है, लेकिन इसकी कोई चिंता नहीं है। अब तो जेल से घूमकर आ गए हैं, जेल की रोटी भी तोड़कर आ गए हैं।
Jharkhand के कई जिलों में आज भारी बारिश के आसार। रांची समेत राज्य के कई हिस्सों में सोमवार से अगले दो दिन भारी बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग ने संताल के देवघर, दुमका, गोड्डा आदि जिलों के साथ ही पश्चिम बंगाल से सटे जिलों में भारी बारिश का येलो अलर्ट भी जारी किया है। बारिश की वजह से पिछले 24 घंटे के दौरान अधिकतम तापमान में एक से नौ डिग्री तक की कमी आई है। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand में दो साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना है। इनमें एक सिस्टम राज्य के ऊपर और दूसरा यूपी के पूर्वी भागों से लेकर बिहार होते हुए Jharkhand के कुछ हिस्सों में होने से अच्छी बारिश का अनुमान है। इधर पिछले 24 घंटे के दौरान हजारीबाग, पलामू, गढ़वा, बोकारो, गुमला और राज्य के उत्तरी जिलों में अच्छी बारिश हुई है। बंगाल से लाकर रांची में देह व्यापार, नौ युवतियाँ पकड़ाई। रांची पुलिस ने रविवार को एक बड़ा सेक्स रैकेट का खुलासा किया है। पुलिस की टीम ने चुटिया के स्टेशन रोड स्थित होटल रॉयल रेजिडेंसी में छापेमारी कर नौ लड़कियाँ समेत ग्यारह लोगों को पकड़ा है। इनमें होटल मालिक प्रिंस सिंह और उसका मैनेजर मिथुन गोराई शामिल है। पकड़ी गई सभी लड़कियाँ पश्चिम बंगाल की हैं। बताया जा रहा है कि होटल मालिक पश्चिम बंगाल से लड़कियों को लाकर होटल में देह व्यापार करा रहा था। एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा को गुप्त सूचना मिली। इसके बाद सिटी डीएसपी केवी रमन और थानेदार लक्ष्मीकांत के नेतृत्व में गठित टीम ने रविवार को होटल में छापेमारी की है। होटल से सेक्स वर्कर समेत अन्य को पकड़ लिया गया है। सभी से चुटिया थाने में पूछताछ की जा रही है। पीजीटी परीक्षा में धांधली का आरोप, जाँच की मांग। Jharkhand के स्नातकोत्तर प्रशिक्षित अभ्यर्थियों का पोस्ट ग्रेजुएट टीचर पीजीटी परीक्षा परिणाम में धांधली के आरोप में विरोध प्रदर्शन जारी है। अभ्यर्थियों ने रविवार को भी धरना दिया और देर शाम कैंडल मार्च भी निकाला। अभ्यर्थी राजभवन के समक्ष धरना पर बैठे, वहीं राजभवन से अल्बर्ट एका चौक तक कैंडल मार्च निकाला है। अभ्यर्थियों ने पीजीटी परीक्षा परिणाम में धांधली की सीबीआई और ईडी से जाँच कराने की मांग की है। साथ ही बोकारो और रांची के दो सेंटर के परीक्षा परिणाम को रोकने की मांग की। अभ्यर्थियों ने कहा है कि सरकार राज्य के 22 सेंटर की परिणाम के अनुसार अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दे और दो का अभी लंबित रखे। प्रदर्शन कर रहे अभ्यर्थियों ने सरकार को अल्टीमेटम दिया है कि सरकार जाँच नहीं कराती है तो पूरे राज्य में एक साल तक सरकार के खिलाफ आंदोलन किया जाएगा। Jharkhand में फिर शुरू होगा सहायक पुलिस के जवानों का आंदोलन। सहायक पुलिस के जवानों का आंदोलन फिर से शुरू होगा। सोमवार को राज्य भर में सहायक पुलिस के जवान सामूहिक अवकाश पर रहेंगे और मंगलवार को रांची में जमा होंगे। मंगलवार को सहायक पुलिस के जवान रांची में मुख्यमंत्री आवास पर धरना प्रदर्शन करेंगे। इसको लेकर रविवार को सभी जवान अपने अपने जिला मुख्यालय में जमा हुए और आंदोलन की रणनीति तय की है। सहायक पुलिस के जवानों का कहना है कि वो लोग पिछले सात वर्षों से दस हज़ार रुपये के मासिक मानदेय पर नौकरी कर रहे हैं।
दस हज़ार रुपये में परिवार का पालन पोषण करना बेहद ही मुश्किल है। Jharkhand में पुलिस जवानों की कमी है। उनकी मांग है कि उनकी सेवा को पुलिस सेवा में समायोजित किया जाए। उन्होंने बताया है कि सेवा को समायोजित करने की मांग को लेकर आंदोलन की शुरुआत कर रहे हैं। बता दें कि साल 2017 में Jharkhand के नक्सल प्रभावित 12 जिलों में सहायक पुलिस के जवानों की संविदा के आधार पर नियुक्ति हुई थी। पलामू में 50 लाख के गहने लेकर उचक्के हुए फरार। पलामू के छतरपुर थाना परिसर से महज 300 फीट की दूरी पर स्थित मुख्य बाजार में स्थित ब्रिज बिहारी सोनी की ज्वेलर्स दुकान से उचक्के ने 50 लाख के सोना और चांदी के जेवर उड़ा लिए हैं। घटना रविवार की देर शाम करीब सात बजकर पैंतालीस मिनट की बताई जाती है। सूचना मिलने पर पुलिस का गश्ती दल घटनास्थल पहुँची। सीसीटीवी के माध्यम से युवक को थैला लेकर जाते देखा गया। जानकारी के अनुसार प्रतिष्ठा के मालिक ब्रिज बिहारी सोनी दुकान बंद कर शटर लगाने की तैयारी कर रहे थे। जेवर से भरे थैला को दुकान के दरवाजे के पास रखकर बाइक के डिक्की में सब्जी रखने गए थे। वहीं इसी क्रम में एक उचक्का ने थैला लेकर निकल गया। ब्रिज बिहारी सोनी सब्जी रख जब दुकान में लौटे तो देखा कि थैला गायब है। Jharkhand में पाँच करोड़ की लागत से बन रहा पुल ढहा। Jharkhand के गिरिडीह में एक निर्माणाधीन पुल मानसून की पहली ही बारिश में ध्वस्त हो गया है। इस पर मुख्य विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी ने सरकार पर हमला बोला है। कहा है कि अरगा नदी पर पुल का गिरना सरकार के भ्रष्टाचार का एक और काला अध्याय है। दरअसल बिहार के बाद अब Jharkhand के गिरिडीह जिले में भी एक पुल गिर गया है। जिले के देवरी थाना क्षेत्र के फतेहपुर भेलवा घाटी सड़क के डुमरी टोला और कारी पहरी गाँव के बीच आरगा नदी पर यह पुल बन रहा था। Jharkhand विधानसभा चुनाव की जीत को लेकर बीजेपी की तैयारी जारी। भारतीय जनता पार्टी ने राज्य विधानसभा चुनाव से पहले घोषणा पत्र जारी करने पर विमर्श पूरा कर लिया है। अब प्रत्याशियों का पैनल बनाने का काम किया जाएगा। चुनाव सह प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा ने अपने दौरे में पार्टी नेताओं को सभी सीटों पर संभावित प्रत्याशियों का पैनल बनाने को कहा है। जुलाई के पहले सप्ताह में केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा का रांची दौरा प्रस्तावित है। दोनों प्रभारियों की उपस्थिति में प्रदेश भाजपा की कोर समिति प्रत्याशियों के नाम का पैनल तैयार करेगी, जिसे केंद्र को भेजा जाएगा। पार्टी घोषणा पत्र से पहले गठबंधन सरकार के खिलाफ आरोप पत्र जारी करने की तैयारी में है। संभव है कि शिवराज सिंह चौहान और हिमंत बिस्वा शर्मा की उपस्थिति में इसे जारी कर दिया जाए। सीएम चंपई ने हुल दिवस पर सुनाया सिद्धू कानू का किस्सा। हुल दिवस पर रविवार को मुख्यमंत्री चंपई सोरेन राजनगर के कुमंडीह में गमदेसाई मेला पहुँचे। मुख्यमंत्री का हेलीकॉप्टर सबसे पहले शाम करीब छह बजे रोला फुटबॉल मैदान में उतरा। यहाँ से कुमडीह में आयोजित मेले में पहुँचे। सिद्धू कान्हू की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर शहीदों को नमन किया। सीएम चंपई सोरेन भाषण की शुरुआत संताली भाषा से की।
लगभग आधे घंटे के भाषण में संताली और हिंदी दोनों भाषाओं से संबोधित करते हुए लोगों को सरकार की ओर से चलाई जा रही विभिन्न जन कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी दी। वहीं उन्होंने कहा है कि वीर सिद्धू कान्हू ने तीर कमान से अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ लड़ाई लड़कर हमारी जमीन की रक्षा की थी। 30 जून 1855 की क्रांति को हुल दिवस के रूप में पूरे भारतवर्ष में मनाया जा रहा है। सिद्धू कान्हू चांद भैरव जैसे अमर शहीदों के नेतृत्व में पचास हजार से अधिक हमारे पूर्वजों ने बलिदान दिया था। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा देने नहीं पहुंचे हजारों छात्र। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना जैसी महत्वपूर्ण छात्रों की योजना के साथ खिलवाड़ कौन कर रहा है? Jharkhand सरकार राज्य के मेधावी छात्र छात्राओं की परीक्षा लेकर वर्ष में बारह हजार रुपये छात्रवृत्ति प्रदान करती है। इस राशि से उनको पठन पाठन में काफ़ी मदद मिलती है, लेकिन जब परीक्षा के दिन छात्र परीक्षा देने नहीं पहुंचे तो सवाल उठता है कि इसके लिए दोषी कौन? शिक्षा विभाग, संबंधित स्कूल के शिक्षक या स्वयं परीक्षार्थी। रविवार को पश्चिमी सिंहभूम जिले के बावन परीक्षा केंद्रों में अठारह हजार दो सौ दो बच्चों को मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा देनी थी, लेकिन मात्र 4,703 परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल हुए हैं। इसको लेकर सभी परीक्षा केंद्र में परीक्षा को लेकर तैयारी भी पूरी कर ली गई थी, लेकिन परीक्षा में केंद्राधीक्षक बच्चों का इंतजार करते रहे, परंतु बहुत कम संख्या में बच्चे परीक्षा देने पहुंचे। धन्यवाद।